Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 10 अप्रैल 2024 और 10 अप्रैल 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग Current Affairs में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, भारत अर्थ मूव्स लिमिटेड ने संयुक्त रूप से स्वदेशी ट्रेन कंट्रोल मैनेजमेंट सिस्टम विकसित करने के लिए किस कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसका उद्देश्य देश में रेल संचार प्रौद्योगिकी को क्रांतिकारी बनाना है। Bharat Earth Movers Limited has signed an MOU with which company to jointly develop an indigenous train control management system aimed at what they called revolutioning rail communication technology in the country. First option है Hindustan Aeronautics Limited, second option है Bharat Heavy Electricals Limited, third option है Hindustan Unilever Limited, fourth option है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, Bharat Electronics Limited. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। भारत अर्थ मूव्स लिमिटेड और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने संयुक्त रूप से एक स्वदेशी ट्रेन कंट्रोल मैनेजमेंट सिस्टम विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसका उद्देश्य देश में रेल संचार प्रौद्योगिकी को क्रांतिकारी बनाना है। इस साझेदारी का प्राथमिक उद्देश्य भारतीय रेलवे और मेट्रो प्रणालियों की आवश्यकताओं के अनुरूप उच्च मूल्य वाले उत्पादों और समाधानों में के संयुक्त विकास की खोज पर ध्यान देने के साथ बी ई एम एल और बी एल के बीच सहयोग के संभावित क्षेत्रों की पहचान करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, वित्त वर्ष 2023-24 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ने कितने मिलियन मीट्रिक टन कार्गो का प्रबंधन किया, जो अब तक की सबसे अधिक कार्गो मात्रा है।
How many of million metric tons cargo did Shyama Prasad Mukherjee Port handle in the fiscal year 2023 to 2024, marking its highest cargo volume ever? First option है 66.4 MMT, सेकेंड ऑप्शन है 76.4 MMT, थर्ड ऑप्शन है 96.4 MMT या फोर्थ ऑप्शन है 86.4 MMT। बताइएगा दोस्तों, वित्त वर्ष 2023-24 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ने कितने मिलियन मीट्रिक टन कार्गो का प्रबंधन किया, जो अब तक की सबसे अधिक कार्गो मात्रा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए 66.4 MMT। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अपने एक सौ चौवन साल के इतिहास में कोलकाता डॉक सिस्टम और हल्दिया डॉक कॉम्प्लेक्स सहित श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ने हाल ही में समाप्त वित्तीय वर्ष 2023-24 में छियासठ दशमलव चार मिलियन टन कार्गो का प्रबंधन करके एक मील का पत्थर हासिल किया है। यह 2022-23 में पैंसठ दशमलव छः छः मिलियन टन के पिछले रिकॉर्ड से एक दशमलव एक एक प्रतिशत की वृद्धि दर्शाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, बिल्किस मीर 26 जुलाई से 11 अगस्त तक होने वाले पेरिस ओलंपिक में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बन गई हैं। वह किस स्थान से हैं? Bilkis Mir has become the India's first female jury member at Paris Olympics scheduled from July 26 to August 11. She is from which place? First option है त्रिपुरा, सेकेंड ऑप्शन है Jammu and Kashmir, third option है असम, फोर्थ ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Jammu and Kashmir से हैं। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
जम्मू कश्मीर की बिल्किस मीर इस साल 26 जुलाई से 11 अगस्त तक पेरिस में होने वाले ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में सेवा करने वाली भारत की पहली महिला के रूप में इतिहास रचने के लिए तैयार हैं। जल खेल प्रमोटर, डेवलपर, एथलीट, भारतीय काइकिंग और कैनाइंग एसोसिएशन के जूरी सदस्य बिल्किस मीर को पेरिस ओलंपिक खेलों में संचालन के लिए जूरी के सदस्य के रूप में नामित किया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन डब्ल्यू एफ ई एस की मेजबानी करेगा? Which of the following country will host the world future energy summit W F E S? First option है भारत, सेकंड ऑप्शन है बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन है ओमान, फोर्थ ऑप्शन है यूएई। बताइएगा फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी यूएई देश। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। Abu Dhabi future energy company PJSC Masdar संयुक्त अरब अमीरात की स्वच्छ ऊर्जा बिजली घर विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगी। अबू धाबी राष्ट्रीय प्रदर्शनी केंद्र में 16 से 18 अप्रैल तक होने वाला डब्ल्यू एफ ई एस भविष्य की ऊर्जा, स्वच्छ प्रौद्योगिकी और स्थिरता के लिए दुनिया का अग्रणी व्यावसायिक कार्यक्रम है, जिसमें घटनाओं, सक्रियताओं, चर्चाओं और मंचों का एक पैक कार्यक्रम है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आरबीआई ने अप्रैल 2024 में ऋण और अग्रिम वैधानिक और अन्य प्रतिबंध पर कुछ निर्देशों का पालन न करने के लिए किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? RBI has imposed a penalty of 1 crore rupees on which bank for non-compliance with certain directions on loans and advances, statutory and other restrictions in April 2024. First option है South Indian Bank, second option है एक्सिस बैंक, थर्ड ऑप्शन है यस बैंक, फोर्थ ऑप्शन है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक।
बताइएगा फ्रेंड्स, आरबीआई ने अप्रैल 2024 में ऋण और अग्रिम वैधानिक और अन्य प्रतिबंध पर कुछ निर्देशों का पालन न करने के लिए किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, IDFC first bank पर। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आरबीआई ने गैर अनुपालन के लिए IDFC first bank, LIC housing finance को दंडित किया। आरबीआई ने ऋण और अग्रिम वैधानिक और अन्य प्रतिबंध पर कुछ निर्देशों का पालन न करने के लिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। एफ वाई ट्वेंटी टू के लिए पर्यवेक्षी मूल्यांकन के लिए वैधानिक निरीक्षण से पता चला कि बैंक ने परियोजनाओं की व्यवहार्यता और बैंक योग्यता पर उचित परिश्रम किए बिना बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए एक सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को सावधि ऋण स्वीकृत किए थे ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि परियोजनाओं से राजस्व धाराएं देखभाल के लिए पर्याप्त थीं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने भारतीय सेना के लिए Akashteer air defence security system विकसित किया है? Which company has developed Akashteer air defence security system for the Indian arm army in April 2024? First option है Reliance Industries Limited, second option है इंफोसिस टेक्नोलॉजीज, थर्ड ऑप्शन है Hindustan Unilever Limited, fourth option है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने भारतीय सेना के लिए Akashteer air defence security system विकसित की है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, Bharat electronics limited. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सेना ने अपनी वायु रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट आकाश तीर के तहत नियंत्रण और रिपोर्टिंग सिस्टम को शामिल करना शुरू कर दिया है। सिस्टम की तैनाती बीईएल गाजियाबाद से नियंत्रण केंद्रों के पहले बैच को हरी झंडी दिखाने के साथ शुरू हुई। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड द्वारा विकसित इस परियोजना का उद्देश्य सैन्य की सेना की वायु रक्षा तंत्र की परिचालन दक्षता और एकीकरण को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किस म्यूचुअल फंड ने इनोवेशन फंड लॉन्च किया है जो एक ओपन एंडेड विषयगत फंड है जो नवीन सफलताओं में सबसे आगे रहने वाली कंपनियों में निवेश के लिए समर्पित है? Which mutual fund has launched the innovation fund, an open ended thematic fund dedicated to investing in companies at the forefront of innovative breakthroughs? First option है Aditya Birla Sun Life mutual fund, second option है Axis mutual fund, third option है Edelweiss mutual fund, fourth option है बंधन म्यूचुअल फंड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Bandhan mutual fund. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। बंधन म्यूचुअल फंड ने बंधन इनोवेशन फंड लॉन्च किया है जो एक ओपन एंडेड विषयगत फंड है जो नवोन्मेषी सफलताओं में सबसे आगे रहने वाली कंपनियों में निवेश के लिए समर्पित है। नए फंड ऑफर या योजना का एनएफओ सदस्यता के लिए 10 अप्रैल को खुलेगा और 24 अप्रैल को बंद हो जाएगा। इस योजना को निफ्टी 500 टीआरआई के मुकाबले बेंचमार्क किया जाएगा। इस योजना का प्रबंधन मनीष गुनवानी, ब्रजेश शाह और रितिका बेहरा द्वारा किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, विशेष सुरक्षा समूह में महानिरीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as Inspector General in Special Protection Group? First option है अनीस दयाल सिंह जी को, सेकेंड ऑप्शन है सुजॉय लाल थाउसेन को, थर्ड ऑप्शन है लव कुमार को, फोर्थ ऑप्शन है पंकज कुमार सिंह को। बताइएगा फ्रेंड्स, विशेष सुरक्षा समूह में महानिरीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Lav Kumar ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी लव कुमार को विशेष सुरक्षा समूह में महानिरीक्षक नियुक्त किया गया है। कुमार उत्तर प्रदेश कैडर के 2004 बैच के भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी हैं। उन्हें पद संभालने की तारीख से दो साल की अवधि या अगले आदेश तक जो भी पहले हो उसके लिए इस पद पर नियुक्त किया गया है। फिलहाल वह इसी ग्रुप में डीआईजी के पद पर तैनात हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, National Cooperative Dairy Federation of India Limited के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the chairman of National Cooperative Dairy Federation of India Limited NCDFI? First option है Rajendra Prasad Goyal, third second option है मनीष प्रसाद, थर्ड ऑप्शन है प्रमोद शर्मा, फोर्थ ऑप्शन है मीनेश शाह। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Minesh Shah ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। National Cooperative Dairy Federation of India Limited ने डॉक्टर मीनेश शाह को अध्यक्ष चुना। चुनाव प्रक्रिया का संचालन आनंद के जिला कलेक्टर आईएएस प्रवीण चौधरी द्वारा किया गया, जिन्होंने रिटर्निंग अधिकारी के रूप में कार्य किया। बोर्ड चुनावों से पहले एनसीडीएफआई जनरल बॉडी ने 4 अप्रैल 2024 को निर्विरोध प्रक्रिया में बोर्ड के लिए आठ निर्देशकों को चुना था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निर्माण उद्योग विकास परिषद द्वारा स्थापित पंद्रहवें सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 में किस कंपनी ने दो प्रतिष्ठित पुरस्कार जीते हैं? Which company has won two prestigious award at the 50th CIDC Vishwakarma Award 2024 instituted by the Construction Industry Development Council? First option है रिन्यू पावर, सेकेंड ऑप्शन है S J V N limited, third option है J S W energy, fourth option है एनटीपीसी लिमिटेड। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, निर्माण उद्योग विकास परिषद द्वारा स्थापित पंद्रहवें सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 में किस कंपनी ने दो प्रतिष्ठित पुरस्कार जीते हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B S J V N limited ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। S J V N limited ने निर्माण उद्योग विकास परिषद द्वारा स्थापित पंद्रहवें सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 में दो प्रतिष्ठित पुरस्कार जीते हैं। एसजेवीएन को सामाजिक विकास और प्रभाव पैदा करने के लिए उपलब्धि पुरस्कार और CIDC partners in progress trophy से सम्मानित किया गया है। ये पुरस्कार नवीन और ठोस सीएसआर पहलों के माध्यम से सकारात्मक बदलाव लाने के लिए एसजेवीएन की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करते हैं। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे।
एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।